फ्रेंड, आप सब कैसे हो? आज क्लास 11th का मिड टर्म एग्जामिनेशन 2023-24 मैथमेटिक्स standard paper को सॉल्व करेंगे, जिसका कोड गिवन है जीरो फोर वन, जो मैक्सिमम मार्क्स 80 नंबर का है, जिसका सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन c का क्वेश्चन नंबर 26 और 27 का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। जो भी student section A, section B, section c का क्वेश्चन नंबर 26 और 27 नहीं देखा, पहले उसे देखें। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे बच्चों सेक्शन c का क्वेश्चन नंबर 28 से। बच्चों ध्यान रखिए, जो शिफ्ट है क्या है, evening शिफ्ट का पेपर है। क्वेश्चन नंबर स्टार्ट करेंगे बच्चों हम लोग आज 28 से। 28 में बच्चों क्वेश्चन गिवन है, so that root three is irrational number. मतलब जो रूट थ्री को क्या करना बच्चों, इरेशनल नंबर क्या करना, प्रूफ करके बताना है। जब भी बच्चों रूट में नंबर क्या करता है, इरेशनल नंबर प्रूफ करने के लिए बोलता है, तो हम लोग उल्टा मानते हैं, तो मानेंगे क्या, let root three is rational number. ध्यान रखिए बच्चों स्टेप को हमेशा क्या करते हैं, अपोजिट मानते हैं, रेशनल नंबर मानते हैं, रेशनल नंबर, और रेशनल नंबर हमेशा ए बाई बी के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो यहाँ लिखेंगे, जब रेशनल नंबर बोल दिए तो कोई भी रेशनल नंबर जो होता है बच्चों पी बाई क्यू के फॉर्म में होता है, तो पी बाई क्यू नहीं यहाँ पे बोला हम लोग ए बाई बी ले रहे थे। यहाँ लिखेंगे ए बाई बी, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, रेशनल नंबर। क्या माने, रूट थ्री को माने, तो लिखेंगे रूट थ्री, और यहाँ पे बता देते हैं बच्चों ए एंड बी के बारे में मेंशन कर देते हैं, A and B are co prime number. ध्यान रखिए बच्चों, को प्राइम नंबर ऐसा नंबर होता है जिसमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता है, एक को छोड़कर इसमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता है। ए और बी के माने बारे में बताया बच्चों क्या है, को प्राइम नंबर है, को प्राइम नंबर में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता। उसका क्या करना बच्चों, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तो ए इक्वल में हो जाएगा बच्चों रूट थ्री बी। उसके बाद क्या करेंगे, दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे, तो लिखेंगे बोथ साइड स्क्वायरिंग। तो जब स्क्वायरिंग करेंगे तो यहाँ हो जाएगा ए स्क्वायर इक्वल में रूट अंडर थ्री बी का होल स्क्वायर। तो यहाँ ए स्क्वायर इक्वल में हो जाएगा बच्चों थ्री बी का स्क्वायर। अब यहाँ से क्या करेंगे बच्चों, यहाँ से बी स्क्वायर निकालेंगे बच्चों, तो बी स्क्वायर इक्वल में हो जाएगा ए स्क्वायर अपॉन थ्री। तो लिखेंगे यहाँ पे A square is divisible by A square क्या बच्चों थ्री से डिविजिबल है, तो यहाँ लिखेंगे A square is divisible by three, divisible by three. अगर बच्चों ए स्क्वायर ए से डिविजिबल है तो ए भी क्या होगा, थ्री से डिविजिबल होता है। लिखेंगे A is also divisible by three. आप थ्योरम नंबर 1.2 देख सकते हो बच्चों, बाई थ्री। इसको इक्वेशन नंबर क्या मान लेते हैं बच्चों, ए मान लेते हैं। और जो रिजल्ट आएगा बच्चों वह क्या मानेंगे, जो भी नंबर यहाँ पे दिया रहेगा जो प्रूफ करने के लिए वही मानेंगे। यहाँ पर c क्या है, कांस्टेंट है, c के बारे में मेंशन कर देंगे बच्चों, c क्या है, c is integer. जो रिजल्ट आएगा c is integer, जो डिवाइड करने के बाद जो रिजल्ट आएगा वह मान लेते हैं क्या बच्चों, थ्री सी है। और जहाँ पे c क्या है बच्चों, क्या है, इंटीजर है, क्या है, इंटीजर है। अब क्या करेंगे बच्चों, ए का जो रिजल्ट जो थ्री सी आया इस इक्वेशन में क्या कर देंगे, रख देंगे, किसमें बच्चों, इक्वेशन नंबर फर्स्ट में। तो लिखेंगे Putting the value of a in equation first. तो ए के जगह पे क्या पुट करना है बच्चों, ए के जगह पे पुट करना है यहाँ पे थ्री सी। तो क्या पुट करेंगे यहाँ पे, ए के जगह पे क्या पुट करना है बच्चों, थ्री सी। तो यहाँ पे लिखेंगे थ्री सी का होल स्क्वायर इक्वल में हो जाएगा बच्चों थ्री बी का होल स्क्वायर। ए के जगह पर रिप्लेस कर दिया बच्चों थ्री सी, तो यहाँ पे हो जाएगा थ्री का square nine c square equal में हो जाएगा बच्चों थ्री बी स्क्वायर। तो थ्री से नाइन कर जाएगा बच्चों थ्री नंबर पे, यहाँ से सी स्क्वायर का जो रिजल्ट आएगा b square divided by three. और फिर से वही बात को लिखेंगे बच्चों बी स्क्वायर थ्री से डिविजिबल है, तो लिखेंगे यहाँ पे बी स्क्वायर इज, क्योंकि बी स्क्वायर के नीचे क्या थ्री है, तो लिखेंगे divisible by three, divisible by three. फिर से लिखेंगे b is also divisible by three, divisible by three. इस इक्वेशन को बी नेमिंग कर देते हैं बच्चों। ए और बी में इक्वेशन नंबर ए और इक्वेशन नंबर बी, यहाँ पे बी है बच्चों, इक्वेशन नंबर ए आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे इक्वेशन नंबर क्या है, ए है, ए में लिखा है a is also divisible by three. तो ये दोनों समीकरण से बोल सकते हैं इक्वेशन से कि कॉमन फैक्टर क्या है बच्चों, थ्री है। तो लिखेंगे इक्वेशन ए एंड बी, क्या बोलेंगे बच्चों, ए एंड बी हैविंग, दोनों में कॉमन फैक्टर क्या आ रहा है बच्चों, थ्री आ रहा है, हैविंग कॉमन फैक्टर थ्री है। तो दोनों में क्या आ गया बच्चों, कॉमन फैक्टर थ्री आ गया। लेकिन हम लोग स्टार्टिंग में बोले थे कि ए एंड बी क्या है, को प्राइम नंबर है। जो बोल जो भी वहाँ पे स्टार्टिंग में बोले थे बच्चों ए एंड बी क्या है, को प्राइम नंबर है, लेकिन यहाँ पे क्या दोनों में क्या है, कॉमन फैक्टर थ्री आ गया, जो कि बोले हुए स्टेटमेंट का क्या हो गया, गलत हो गया। इसके बाद हम लिख सकते हैं बच्चों कि स्टेटमेंट जो माने हुए क्या हो गया, रिवर्स हो गया, इसीलिए बोल सकते हैं रूट थ्री क्या है, एक इरेशनल नंबर है, क्योंकि हम लोग स्टार्टिंग में जो माने थे बच्चों ए एंड बी क्या है, को प्राइम नंबर है, और को प्राइम नंबर क्या होता है, ऐसा नंबर जिसमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, लेकिन हम लोग प्रूफ कर दे कि ए और बी में कॉमन फैक्टर क्या है, थ्री आ रहा है, जो कि माने हुए स्टेटमेंट का गलत हो गया, इसीलिए रूट थ्री क्या है, इरेशनल नंबर है। अगर बच्चों आपको समझने में किसी भी प्रकार का डाउट हो रहा है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे बच्चों question number twenty nine. Question number twenty nine में बच्चों गिवन है the distance between two pole, दो पोल के बीच का जो डिस्टेंस बच्चों फिफ्टीन मीटर है। Angle of depression of the top of other pole is seen from the top of the first pole is sixty degree. उसके आगे लिखा हुआ है if the length of the other pole is twenty four metre find the length of the first pole. बच्चों फिर से क्वेश्चन को रीड करते हुए डायग्राम बनाते, लिखा है the distance between two pole is fifteen metre, the angle of depression of the top of the other pole. मान लेते हैं बच्चों कि एक पोल यहाँ पे है और दूसरा पोल कहाँ पे है, टॉप वाला पोल। इन दोनों पोल के बीच का जो दूरी क्वेश्चन में गिवन है क्या है, फिफ्टीन मीटर। यहाँ पे फिफ्टीन मीटर कर देते हैं। ये बच्चों क्या है, फर्स्ट पोल है, क्या है ये फर्स्ट पोल है फर्स्ट पोल और इस पोल को क्या है, अदर पोल है। क्या बच्चों, अदर पोल। लिखा the distance between two pole is 15 metre, the angle of depression, depression का मतलब होता है ऊपर से नीचे को देखना। The angle of depression of the top of the other pole, other pole यह है बच्चों, a seen from the top of the first pole is 60 degree. बच्चों जब यहाँ से इस चीज़ को जब देख रहा है, डिप्रेशन है, डिप्रेशन वाला जो एंगल होता है बच्चों ऊपर से देखते हैं, कहाँ से देखते हैं, ऊपर से। तो जो एंगल जो बन रहा है बच्चों कितने डिग्री का बन रहा है, 60 डिग्री का बन रहा है। कितने डिग्री का बन रहा है, 60 डिग्री का। जो एंगल यहाँ से बन रहा है बच्चों कितने डिग्री का बना, 60 डिग्री का, क्योंकि डिप्रेशन है 60 डिग्री का। तो अगर ये 60 है तो बच्चों ये भी क्या हो जाएगा, 60 डिग्री। एक अल्टरनेट इंटीरियर एंगल से क्या हो जाएगा, 60 डिग्री हो जाएगा। और आगे लिखा हुआ है the length of the other pole, जो अदर पोल का जो बच्चों लेंथ है वो कितना है, अदर पोल का जो लेंथ है वह 24 मीटर, कितना है, 24 मीटर है। तो बताना है find the length of the first pole. तो ये फर्स्ट पोल का क्या करना है बच्चों, लेंथ को बताना है, इस लेंथ को क्या करना है, बताना है। इस लेंथ को मान लेते क्या एक्स है, तो एक्स का रिजल्ट क्या करना है बच्चों, फाइंड करना है। बच्चों अगर एक्स है तो यहाँ से यहाँ जो डिस्टेंस होगा वो भी क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, क्योंकि पैरेलल लाइन है। तो जो डिस्टेंस इसका होगा वही डिस्टेंस बच्चों इसका होगा। तो अगर ये एक्स है तो ये वाला ऊपर का डिस्टेंस कितना होगा, टोटल में से इसको क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। यहाँ पे ट्वेंटी फोर माइनस एक्स हो जाएगा। कैसे निकाले बच्चों, अगर ये एक्स है तो ये भी क्या होगा, एक्स होगा। टोटल कितना था 24, तो 24 में से क्या कर दिए, एक्स को माइनस कर दिए। इस ट्रायंगल के नेम करते ए बी सी। अगर ये 15 है तो ये भी क्या हो जाएगा, 15 मीटर हो जाएगा, क्योंकि पैरेलल लाइन का डिस्टेंस क्या होता है, बराबर होता है। अब त्रिभुज ए बी सी में क्या अप्लाई करेंगे, टेन थीटा लिखेंगे। त्रिभुज ए बी सी में टेन कितने डिग्री है, 60 डिग्री, इक्वल में पी अपॉन क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। फिर से रिपीट कर देता बच्चों, उस ऊपर वाला जो त्रिभुज है ए बी सी में क्या अप्लाई किया, टेन सिक्सटी डिग्री, तो टेन सिक्सटी टेन सिक्सटी का रिजल्ट होता है रूट थ्री, और पी होता है बच्चों सामने वाला, थीटा के सामने वाला कितना है 24 माइनस एक्स, तो 24 माइनस एक्स और बेस कितना बच्चों 15 है, तो यहाँ कर देंगे 15। अब उसका क्या करेंगे बच्चों, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ जगह 24 माइनस एक्स इक्वल में 15 रूट थ्री। यहाँ सब एक्स निकालेंगे तो एक्स का जो रिजल्ट हो जाएगा 24 माइनस फिफ्टीन रूट थ्री, और क्वेश्चन के अंदर बच्चों रूट थ्री का रिजल्ट दिया हुआ है, उसको क्या करेंगे, पुट करेंगे। क्वेश्चन बच्चों रूट थ्री का रिजल्ट दिया one point seven three two, तो यहाँ पे हो जाएगा बच्चों एक्स इक्वल में twenty four minus fifteen multiply one point seven three two हो जाएगा। अब सिंपली क्या करना बच्चों, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके 24 से माइनस कर देना है। आपको कमेंट में बताना बच्चों, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके 24 से माइनस करेंगे तो रिजल्ट क्या आएगा, वहीं क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा। तो फर्स्ट पोल का आंसर पहले क्या करना आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखना है। इन दोनों नंबर को क्या करना बच्चों, मल्टीप्लाई करना है और 24 में से माइनस करना है और इसका आंसर बताना बच्चों क्वेश्चन नंबर लिखकर, क्वेश्चन नंबर 29 लिखकर और उसका जो भी आंसर आएगा आंसर लिखना है। देखते हैं पहले सबसे किस बच्चे का पहले कमेंट आता है। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे बच्चों question number, question number 30।
क्वेश्चन नंबर थर्टी में बच्चों गिवन है फॉर द पोलिनोमियल एक्स का x square minus bracket k plus x bracket x plus two bracket two k minus one और given condition alpha plus beta equal में one by two alpha into beta where alpha and beta are zero जब पोलिनोमियल, तो बताना इसमें के का रिजल्ट क्या होगा। तो बच बच्चों क्या करेंगे, इस कंडीशन में रखेंगे अल्फा प्लस बीटा का फार्मूला होता है minus b upon a, alpha into beta का फार्मूला होता है सी अपॉन ए, उसको क्या करेंगे रखेंगे और सिंप्लीफाई करने के बाद क्या करेंगे के का रिजल्ट फाइंड कर लेंगे। बच्चों जब standard फॉर्म से कंपेयर करेंगे तो यहाँ standard फॉर्म से compare a x square plus b x plus c, तो जब कंपेयर करेंगे तो ए इक्वल में हो जाएगा बच्चों वन, बी इक्वल में हो जाएगा माइनस के प्लस सिक्स और जो सी का जो रिजल्ट आएगा two bracket two k minus one हो जाएगा। और जो कंडीशन क्वेश्चन के अंदर जो गिवन बच्चों अल्फा प्लस बीटा, क्या कंडीशन क्वेश्चन के अंदर गिवन है one by two alpha into beta, जो कंडीशन क्या बच्चों क्वेश्चन के अंदर गिवन है। अल्फा प्लस बीटा का जो फार्मूला ध्यान रखना माइनस बी अपॉन ए होता है और वन बाई टू और अल्फा इंटू बीटा का फार्मूला होता है सी अपॉन ए। यहाँ ए क्या जो कैंसिल हो जाएगा, माइनस बी का जो रिजल्ट क्या बच्चों माइनस के प्लस सिक्स है और वन बाई टू और सी का जो रिजल्ट क्या बच्चों two bracket two k minus one है। क्या किए ए कैंसिल कर दिया, यहाँ पे बचेगा माइनस बी, फिर से बी का रिजल्ट रख दिया माइनस के प्लस सिक्स और वन बाई टू और सी के जगह पे पुट कर दिए टू ब्रैकेट टू के माइनस वन, दो दो क्या होगा कैंसिल हो जाएगा, माइनस में इसका कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे बचेगा जो के प्लस सिक्स बचे, क्या बचेगा के प्लस सिक्स और यहाँ पे बचेगा टू के माइनस वन। अब क्या करें बच्चों रीअरेंज करेंगे तो के को इधर लेके आएंगे और वन को इधर लेके आएंगे, माइनस में तो इधर आएगा जब प्लस हो जाएगा, यहाँ बचेगा टू के माइनस के, तो सिक्स में एक को अगर ऐड करेंगे तो क्या आएगा सेवन आएगा, क्या आएगा सेवन आएगा। यहाँ पे बचेगा टू के में से वन के माइनस के आएगा, तो यहाँ से के का जो रिजल्ट आएगा बच्चों सेवन आ गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी का जो करेक्ट आंसर हो गया सेवन। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। अगर बच्चों आपको समझने में किसी भी प्रकार का डाउट हो रहा है तो कमेंट बॉक्स में उसे जरूर लिखिए। वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना चैनल को न भूलें।
तो लिखेंगे यहाँ पे बच्चों area of shaded region area of circle minus area of rectangle. Area of circle क्या हो जाएगा? पाई आर स्क्वायर और area of rectangle L into B हो जाएगा। तो या पाई के फॉर्म में छोड़ देते हैं या पाई के रिजल्ट बाईस बटा सात कर देते हैं और रेडियस कितना पाँच, तो पाँच का स्क्वायर कर देंगे क्योंकि स्क्वायर के फॉर्म में। और लेंथ और ब्रेथ कितना बच्चों, एल कितना है आठ है और बी कितना है सिक्स है, तो यहाँ पे बाईस बटा सात और पाँच का स्क्वायर क्या हो जाएगा बच्चों पच्चीस, और यहाँ पे हो जाएगा जब मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट आएगा बच्चों फोर्टी एट, क्या आ जाएगा फोर्टी एट। अब इन दोनों को क्या करेंगे मल्टीप्लाई करेंगे, पच्चीस को दो से करेंगे तो पचास और पचास में पाँच को ऐड करेंगे तो पचपन हो जाएगा फोर्टी एट। यहाँ पे क्या करेंगे बच्चों अब एलसीएम लेंगे, क्या करेंगे एलसीएम लेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा सात एल सात आएगा five five zero minus forty eight, seven के टेबल में सेवन वन नंबर पे आएगा और एक के टेबल में बच्चों सात नंबर पे आएगा। तो यहाँ पे five five zero minus forty eight को सेवन से करेंगे तो आठ सत्तर छप्पन और कैरी बचेगा बच्चों पाँच, सात चौका अट्ठाईस, अट्ठाईस में पाँच को ऐड करेंगे तो थर्टी थ्री आएगा। फिर क्या करेंगे बच्चों माइनस करेंगे, पाँच सौ पचास में से डबल थ्री सिक्स को माइनस करें, दस में से छः गया तो चार, चार में से तीन गया तो एक, पाँच में से तीन गया तो दो, तो यहाँ पर हो जाएगा बच्चों दो सौ चौदह अपॉन सेवन, तो कैंसिल हो जाएगा बच्चों सात, डिवाइड के फॉर्म में छोड़ दें बच्चों two one four upon seven centimetre square. तो एरिया ऑफ जो शेडेड रीजन का जो आंसर आएगा बच्चों two one four divided by seven. इसी के साथ बच्चों सेक्शन सी खत्म हो गए। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे बच्चों सेक्शन डी। अगर बच्चों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूले। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। Thank you.